नमस्कार दोस्तों, Investra Guru में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम कंपनी के रिज़ल्ट के बारे में देखेंगे। इसके पहले आपने मेरी वीडियो में देखा होगा जो मैं एक पर्टिकुलरली कंपनी के बारे में बताता, एक small cap micro cap strong company के बारे में बताता था दोस्तों, जिसमें नेट प्रॉफिट और उसके जो भी मतलब मल्टी बैगर स्टॉक होते थे उसके बारे में बताता था दोस्तों मैं। बट दोस्तों अभी मैं सोच रहा हूँ कि अभी क्यू थ्री के रिज़ल्ट आए हैं दोस्तों, तो रिज़ल्ट भी आपके साथ शेयर करूँ ताकि आपको भी पता चलता रहे कि दोस्तों मार्केट में क्या चल रहा है, कौन से शेयर में रिज़ल्ट अच्छे आए हैं जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो, और या फिर अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है तो आपके कंपनी के रिज़ल्ट कैसे आ रहे हैं कि आप उसमें कंटिन्यू बने रहे या फिर बेच दे, और या फिर अगर नहीं शेयर ख़रीदा है तो ऐड कर सकते, ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों हम कंपनी के रिज़ल्ट के ऊपर आ गए हैं। तो रिज़ल्ट में हमें देखने को मिल रहा है एक स्टैंड अलोन और एक कंसोलिडेट। तो दोस्तों स्टैंड अलोन मतलब एक पर्टिकुलरली उनका बिजनेस है, उस वो उसके रिज़ल्ट है, और कंसोलिडेट मतलब कि उनका ओवरऑल बिजनेस। तो दोस्तों हम ओवरऑल की बात करेंगे और ओवरऑल बिजनेस देखेंगे दोस्तों, क्योंकि इनके भी शेयर के प्राइस होते हैं वो ओवरऑल के हिसाब से ही रहते हैं दोस्तों, ओवरऑल बिजनेस पे। तो दोस्तों कंसोलिडेट की बात करेंगे, इसमें मैंने आपको ज़्यादा लेंदी वीडियो नहीं करना चाहता हूँ दोस्तों, इसलिए मैं आपको इनकम और एक्सपेंसेस और फिर इनके बाकी मेन मेन जो पैरामीटर्स है वो सब चीज़ें बताने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इस क्वार्टर के रिजल्ट देखेंगे तो दोस्तों छाछठ हज़ार चार सौ संतानवे का यहाँ पर टोटल इनकम, और सितंबर के क्वार्टर की बात करेंगे दोस्तों तो अड़सठ हज़ार सात सौ अठहत्तर के रिजल्ट देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर में हम देखेंगे तो यहाँ पर एक डाउनफॉल दिखाई दे रहा है जो अड़सठ हज़ार से छाछठ हज़ार का डाउनफॉल दिखाई दे रहा है। और हम ईयर ऑन ईयर की बात करेंगे दोस्तों तो ईयर ऑन ईयर में हम देखेंगे लास्ट ईयर 2021 दिसंबर में देखेंगे तो चौंसठ हज़ार एक सौ छियालीस का इनका लास्ट का टोटल इनकम था। दोस्तों टोटल इनकम में हमें यहाँ पर जंप दिखाई दे रही है year on year, but quarter on quarter में देखेंगे तो माइनर सा हमें डाउनफॉल दिखाई दे रहा है दोस्तों। दोस्तों इनकम की बात कर लिया हमने, अब एक्स, टोटल एक्सपेंसेस की बात करेंगे दोस्तों तो इकसठ पाँच सौ तीस का इनका एक्सपेंसेस था इस बार का। और लास्ट क्वार्टर की बात करेंगे दोस्तों तो तिरसठ पाँच सौ अट्ठावन का इनका लास्ट क्वार्टर का एक्सपेंसेस था। और उसके लास्ट ईयर के बात करेंगे तो दोस्तों छप्पन दो सौ सतहत्तर का इनका लास्ट ईयर का एक्सपेंसेस था। तो ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा बड़े दिखाई दे रहे हैं, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो दोस्तों एक्सपेंसेस थोड़े से घटे हुए दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। और दोस्तों इनकम और एक्सपेंसेस की बात हो गई तो अब प्रॉफिट की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो प्रॉफिट कितना इनके इस बार के क्वार्टर में हुआ है। तो दोस्तों हम देख सकते हैं, देखने को मिल रहा है हमें कि तीन हज़ार छः सौ सड़सठ का इनका प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, जो कि हम देखेंगे लास्ट क्वार्टर में अड़तीस सौ चौहत्तर का था। और इसके लास्ट क्वार्टर ईयर में देखेंगे दोस्तों तो अट्ठावन सौ अट्ठाईस हमें दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो दोस्तों हम देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर में भी काफ़ी ज़्यादा नेट प्रॉफिट में डाउनफॉल दिखाई दे रही है दोस्तों। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखेंगे दोस्तों तो नेट प्रॉफिट में हमें डाउनफॉल ही दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो दोस्तों कंपनी का रिजल्ट थोड़ा सा ख़राब आया है इस बार Aarti Drugs Limited का। और ईपीएस की बात करेंगे दोस्तों तो तो लास्ट क्वार्टर की बात करेंगे दोस्तों तो पहले क्वार्टर का four point one four one eight था और अभी की बात करेंगे दोस्तों तो थ्री पॉइंट नाइन सिक्स था दोस्तों। तो ईपीएस बढ़ता हुआ अच्छा रहता है, तो यहाँ पर हमें घटने को देखते हुए मिल रहा है। और इसके लास्ट ईयर की बात करेंगे दोस्तों तो सिक्स पॉइंट टू नाइन था, जो कि बहुत अच्छा था। तो दोस्तों ईयर ऑन ईयर में भी डाउनफॉल दिखाई दे रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी डाउनफॉल दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो दोस्तों कंपनी का रिजल्ट मतलब कह सकते हैं काफ़ी ख़राब आया है Aarti Drugs Limited का। दोस्तों इस कंपनी में अगर आप इन्वेस्टेड हो या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो दोस्तों अगर आप इन्वेस्टेड हो तो इसमें होल्ड कर सकते हो आपकी कंपनी। देखो रिज़ल्ट थोड़ा सा कम ज़्यादा होता है दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर, बट दोस्तों कंपनी अच्छी है, कंपनी मतलब माइनर से चेंजेस दिखा रहे हैं तो इतनी बड़ी कोई बात नहीं होती है दोस्तों। और उतनी मतलब कंपनी बहुत अच्छा है, आप कंटिन्यू इसे रख सकते हैं। अगर आप इस शेयर में नए हो तो दोस्तों अभी आप अगर बाय करना चाहते हो दोस्तों तो अभी ये बाय करने का समय नहीं है, थोड़ा सा ये क्वार्टर को रुक जाने दो और मतलब नेक्स्ट क्वार्टर आने दो, मे बी उसमें अच्छे रिजल्ट प्रेजेंट होंगे तो आपको एक आ, मतलब आ, अच्छा रिटर्न भी मिल सकता है दोस्तों। क्योंकि रिज़ल्ट आ, जब आ जाते हैं उसके बाद ही स्टॉक भागता है। तो इस स्टॉक का रिज़ल्ट उतना खास नहीं आया था दोस्तों। तो देख देखते हैं हम कि अभी इनके चार्ट में क्या डिफरेंसेस आज के दिन में दिखाई दे रहा है, कि क्या इफ़ेक्ट हुआ है इनके चार्ट में। दोस्तों हम चार्ट पे आ चुके हैं Aarti Drugs Limited के। तो एक दिन का अभी हम चार्ट देखेंगे तो आज के दिन में कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं हुई है दोस्तों, गिरावट नहीं दिखाई दे रही है आज के दिन में। पाँच दिनों की बात करेंगे दोस्तों तो साढ़े तीन परसेंट की गिरावट दिखाई दे रही है। एक महीने की बात करेंगे दोस्तों तो ग्यारह परसेंट का, और एक साल की बात करेंगे दोस्तों तो उन्नीस परसेंट का, लगभग बीस परसेंट के आसपास का इसमें डाउनफॉल दिखाई दे रहा है दोस्तों। ये बहुत दिनों से कंसोलिडेट हो रहा है और एक निगेटिव रिटर्न दे रहा है दोस्तों। बट दोस्तों कंपनी बहुत अच्छी है। अभी देख सकते हैं हम कि अभी भी पाँच सालों में एक सौ तिहत्तर परसेंट का रिटर्न दिखाई दे रहा है, जो बहुत बढ़िया रिटर्न है दोस्तों। तो दोस्तों ये कंपनी अच्छी है। और इसका मैक्स की बात करेंगे दोस्तों तो मैक्स की बात करेंगे दोस्तों तो छत्तीस सौ तिहत्तर परसेंट का रिटर्न इधर दिखाई दे रहा है हमें। तो दोस्तों कंपनी का हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म के चार्ट में भी देखेंगे दोस्तों तो कई बार कंपनी यहाँ पर भी देखो गिरी हुई है, यहाँ पर भी कितनी बार गिरावट हुई है, यहाँ पर भी गिरावट है और अभी भी अपने हज़ार के लेवल से, हज़ार के लेवल से अभी भी चार सौ रुपये के प्राइस पे मिल रहा है दोस्तों। तो कंपनी बहुत डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है। और दोस्तों कंपनी देख लीजिए कि ये ही ईयर में इस कोरोना के टाइम ही बहुत ज़्यादा भागी थी दोस्तों कंपनी, फिर उसके बाद अपने एक, एक लेवल पे आई है। अब यह यहाँ से एक कम काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट कर रही है दोस्तों, तो ये कंपनी फिर से ऊपर की अपसाइड दिखा सकती है और फिर से भाग सकती है दोस्तों। तो दोस्तों कंपनी का रिजल्ट इत, थोड़े से निगेटिव आए हैं और अगर आप ऐड करना चाहते हो दोस्तों तो थोड़ा सा इसे और कंसोलिडेट होने दे और नेक्स्ट क्वार्टर के इंतज़ार करें। तब तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। धन्यवाद, thanks for watching.